धनबाग के घनवाडी थाना छेत्र के मोहरी बांध अवेज सराफ ठेका सभीप मुर्ती विसर्चन के तौरान युवक के दो गुट में च्रम कर मार भी इस दौरान घनवाडी के रहने वाले 24 वर्षिये पंकज दिन साथ गंफी रूप से खायल हो गया आनन्फवानन में पुलिस और अस्थानिये लोगों नीग भायल पंकज को धनबाग के S&MN CH अस्पिताल ले गया जहां इलाज के दोरान पंकज की मौत हो गई घड़ना को लेकर परिजनों ने बताया कि अस्थानिये युवक अविशेक निजाद ने मेरे भाई को फीट-फीट कर हत्या कर दिया और पुलिस मूप दर्शरक बने रही साथ ही बताया कि मुर्दी विसरजन तरने जा रहे थे तब ही मोहरी बान सिव मंदिर के पास मेरे भाई को मार कर फेक दिया और इसमें कई लोग सामिल है वहीं अस्पिताल पहुँचे पुलिस ने बताया कि घायल अवस्था में मिला सबसे पहली जर्या के निजी अस्पिताल में भर्ती कराया इस्ति ज़्यादा खराब होने के कारण बहतर इलाज के लिए धनबाद ऐसे निमम सियर्च स्पिताल लाया गया जहां डॉक्टरों ने ध्वारा घायल युवक का इलाज किया हाला कि पुलिस ने युवक की मौत के पुष्टी उस वक तक नहीं कीती साथ ही कहा मामने की चानबीन की जा रही है हम लोग पता चला कि कोई मार्पिट किया है हम लोग गए उसे उठा के लाय परसाद नर्सिंग हो मुहासकाय के शरिया साइस का ले जाया राथी पि-म-स इस हम लोग लाये हैं अभी तो डाक्टर सहीब करें करें के दावा-दर। चल रहा है लोग बता रहा हुआ हम तो नहीं पता दॉप नबताव एंगा हम कैसे बतावाने हम डाक्टर नहीं है भया तो मोर्चरी में जिन्दा रखा जाता है नहीं तो अभी तो अची में है अब दू डाक्टर साही बताएंगे क्या है था वड़कान में था उसे अंड़कान में था उसे उसे नाड़कान लोग अपसे हैं विशेक निसाथ पर और विच्छ और संगे आघात देख रहा था तो बोलना इसको अच्छ कुमार निशाद पार फॉट कुमार निशाद को शाद कि अट पॉल से गठना है इसको मार के फ्यक दिया इसको पंकश कुमार निशाद कुमार निशाद पर्शासन देखते रगया कोई पर्शासन नहीं निकला बोलाने कि यह दो लुट जिखा रहा है मेरी भाई एक लोता भाई है मेरा अभी सेख कुमार निशाद क्यों मारा था ने कुछ नहीं नहीं कुछ नहीं कर पाते हैं अब नहीं रहा दुनिया में